हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं High protein salad. जैसा कि प्रोटीन हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक है। यदि आप अपने परिवार के लिए प्रोटीन से भरा हुआ सलाद बनाना चाहते हैं तो यह रेसिपी आपके लिए है। जो लोग डाइटिंग कर रहे हैं, जो लोग weight loss करना चाहते हैं, उनके लिए भी यह सलाद परफेक्ट है।
High protein salad को बनाने में बिल्कुल समय नहीं लगा है, यह मिनटों में तैयार हो जाता है। मैंने इसको पूरा बनाने में 10 मिनट का समय लगा। इसमें भरपूर मात्रा में fibre है, एंटीऑक्सीडेंट से भरा हुआ, और आप जानते ही हैं ये प्रोटीन से युक्त हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभदायक है। तो चलो हम इसको बनाना शुरू करते हैं।
तो इस High protein salad को बनाने के लिए सबसे पहले जो हमने इंग्रेडिएंट लिया है वो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही लाभदायक है, जो weight loss में तो सहायक है ही सही, साथ ही साथ हमारी बोन में को भी मजबूती देता है। तो यहाँ पर मैंने 1 कप भर के सोया ग्रेन्यूल्स लिए हैं, जिसको मैंने एक पैन में 1 ग्लास भर के पानी गर्म करने के लिए रखा था और उसमें हमने सोया ग्रेन्यूल्स को ऐड कर लिए हैं। एक बॉयल आने तक इसको हम बॉयल कर लेंगे। एक बॉयल आने के बाद में हम गैस को बंद भी कर देंगे ताकि जो सोया ग्रेनुअल्स हैं वो अच्छे से ठंडे हो जाए। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका एक बॉयल आ चुका है। अब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे। दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर कुछ नट्स लिए हैं जिसमें आलमंड और वॉलनट्स हैं। जैसा कि आप जानते हैं आलमंड्स में प्रोटीन की मात्रा भरपूर होती है और वॉलनट्स में ओमेगा 3 की मात्रा, जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा निभाते हैं। तो यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करने के बाद में हम इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। तो इस सलाद के लिए हम कुछ वेजेस भी लेंगे, जिसमें हमने कुकुम्बर लिया है और कुकुम्बर के हेल्थ बेनिफिट तो आप सभी जानते हैं। इसमें रिच इन एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। हमारे रोज़मर्रा के खान पान में हमें कुकुम्बर ऐड ज़रूर करना चाहिए। तो यहाँ पर हम इसको स्लाइस में काट देंगे। आप अपनी पसंद की यहाँ पर कोई सी भी सब्जी ले सकते हो, आपके पास में जो भी अवेलेबल सब्जी होती है आप उसको ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमने कुकुम्बर को काट दिया है। इसी तरह से हम यहाँ पे चेरी टोमेटोज़ को भी 2 स्लाइस में काट देंगे। आपके पास में यदि चेरी टोमेटोज़ नहीं है तो नॉर्मल टोमेटोज़ भी ले सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर एवोकाडो लिया है। एवोकाडो भी प्रोटीन की मात्रा इसमें भरपूर रूप से होती है, खाने में भी बहुत ही अच्छा होता है और हेल्थ के लिए भी बहुत ही लाभदायक होता है। तो यहाँ पर जैसे कि उसकी स्किन होती है, हम स्किन को निकाल देंगे और उसको भी हम स्लाइस में काट देंगे।
यहाँ पर फ्रूट के रूप में हमने यहाँ पर मैंगो लिया है, क्योंकि अभी यहाँ पे मैंगो का सीज़न चल रहा है। आप अपनी पसंद का कोई सा भी फ्रूट ऐड कर सकते हैं, जैसा कि एप्पल है, अनार है और कोई सा भी इसमें फ्रूट ऐड कर सकते हैं। इसको भी हम स्लाइस के रूप में काट देंगे।
तो अब हम सलाद तैयार करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है और यहाँ पर हमने जो सोया ग्रेन्यूल्स बॉईल करने के लिए रखे थे उसको ठंडा होने के बाद में मैंने ठंडे पानी से 2 बार अच्छे से धो के उसके पानी को स्क्वीज़ करके अच्छे से निकाल दिया था। आप देख सकते हैं पूरी तरह से ड्राई हो चुके हैं सोया ग्रेन्यूल्स। अब हमने इसमें मिलाया है कुकुम्बर, कटे हुए चेरी टोमेटोस और साथ में कटे हुए आम। अब हम इसमें मिलाएंगे एवोकाडोस। साथ में जो हमने ड्राई रोस्ट किए हुए नट्स थे, आलमंड और वॉलनट्स, वो भी डाले हैं। यहाँ पर मैंने सेसमी सीड्स डाले हैं। सेसमी सीड्स भी हेल्थ के लिए बहुत ही उपयोगी है। साथ में हम चिली फ्लेक्स मिलाएंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहो तो डाल सकते हो, नहीं तो इसके बिना भी सलाद बहुत ही अच्छा लगेगा। मैंने यहाँ पर सनफ्लावर ऑयल मिलाया है, आप इसकी जगह पर ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आधा लेमन था, उसको भी स्क्वीज़ किया है। टेस्ट के अनुसार नमक भी मिलाया है और साथ में ही अब हम मिलाएंगे आधी टीस्पून जितना ब्लैक पेपर पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा कलरफुल हेल्दी प्रोटीन से भरा हुआ सलाद बनके तैयार है। ये खाने में भी जितना डिलीशियस है, दिखने में जितना अच्छा लग रहा है, हेल्थ के लिए उतना ही बेनिफिशियल है। आप भी इस तरह का सलाद एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार बनाओगे तो आपको बार बार बनाने की इच्छा होगी। बहुत ही हेल्दी है।
तो यहाँ पर हमारा सलाद बन चुका है। अब हम इसकी गार्निशिंग करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है। अब हम प्लेट में प्लेस करेंगे लेटस। मैंने यहाँ पर आइसबर्ग लेटस यूज़ किए हैं। आप देख सकते हैं लेटस कितने सुंदर लग रहे हैं। अब हम इसके ऊपर जो हमने सलाद तैयार किया है उसको हम प्लेस करेंगे। ये बहुत ही कलरफुल लग रहा है। जितना वह दिखने में कलरफुल लग रहा है उतना ही वो स्वाद में भरा हुआ है। और हेल्थ बेनिफिट की तो बात ही कुछ और है, इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट है। तो आप भी इस तरह की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनने में बिल्कुल आसान और मिनटों में बन जाती है, बनाने में बिल्कुल समय नहीं लगता है। यदि आप सभी को मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और subscribe भी करना। साथ में ही बेल आइकन को दबाना मत भूलना, ताकि मेरे आने वाली नई रेसिपी की नोटिफिकेशन आप सभी के पास जल्दी पहुंचे।
नई रेसिपी के साथ फिर से मिलेंगे। धन्यवाद।